Bihar board class ninth Hindi का मॉडल पेपर वन जानेंगे, जो आपका फरवरी में होने वाला फाइनल एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टोटल तीन मॉडल सेट का हम सॉल्व करेंगे और सबके सामने देखिए आंसर भी दिया गया है और आपको हम समझा करके बताएंगे ताकि आप भूलोगे नहीं। तैयारी नहीं भी हुई है, हमारे साथ जुड़ जाइए, अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, आपकी तैयारी हम करवाएंगे और सारा वीडियो बना हुआ है, आप हमारे साथ ध्यान से जुड़े रहिए। देखिए हिंदी का मॉडल पेपर वन है, इसमें से आपको ये देखिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय सरकारी स्कूल में मिलता है, आपको सॉल्व करना है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद देखिए इसमें बताया गया है, आप खंड एक के दस छः में आ जाइए, खंड अ में एक सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, मतलब ऑब्जेक्टिव है, इनमें से किन्हीं पचास प्रश्नों का उत्तर देना है। यदि कोई परीक्षार्थी पचास से अधिक प्रश्नों का उत्तर देते हैं तो प्रथम पचास प्रश्नों का ही मूल्यांकन किया जाएगा। अगर आप साठ का उत्तर दे देते हैं तो आपका प्रथम पचास का ही चेक किया जाएगा। और प्रत्येक के लिए एक अंक निर्धारित है, एक ही अंक मिलेगा। इनका उत्तर उपलब्ध कराए गए ओ एम आर पत्रक पे आपको ओ एम आर में भरना पड़ता है। उसके बाद बोल रहा है कि काले नीले बॉल पेन से आपको ओ एम आर भरना है, वाइटनर नहीं चलाना है। ये सब बात ओ एम आर भरते वक्त आपको हम समझा देंगे। चलिए चैप्टर शुरू करते हैं। लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप अच्छा अंक स्कोर करना चाहते हैं, अन्यथा आप घूम सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। आपको ध्यान देना होगा कि इसमें चार ऑप्शन हैं और सबके सामने आंसर दिया गया है। ये नहीं कि आप स्क्रीनशॉट करके घूम लीजिए, आपको समझना पड़ेगा। हम हिंदी पढ़ाए हुए हैं पाँच छः बार, तो आपको हम समझा देंगे। देखिए कहानी का प्लॉट शीर्षक पाठ गद्य की कौन सी विधा है, मतलब है क्या, नाम में ही है शीर्षक कहानी का प्लॉट, तो कहानी ही होगा बेशक, तो सी नंबर ऑप्शन नंबर इसका होगा उत्तर। देखिए कहानी के प्लॉट शीर्षक के लेखक कौन है, शिवपूजन सहाय। चलिए अगला है, नालंदा प्रधान रूप से किस धर्म और दर्शन के ज्ञान दान से जुड़ा है? तो नालंदा बौद्ध धर्म के दर्शन से जुड़ा हुआ है। आप पढ़े होइएगा चैप्टर तो आपको पता होगा। नालंदा किन के जन्म और परिनिर्वाण का स्थल रहा है? सारिपुत्र। यहाँ पर आपका क्वेश्चन भी आता है सब्जेक्टिव में, किस विरहकुल महापुरुष ने अपनी प्रिया का पता पशु पक्षियों से पूछा था? तो कालिदास ने पूछा था। देखिए ग्राम्य गीत का मर्म पाठ के लेखक डैश हैं। ग्राम गीत का पाठ का लेखक कौन है? सुधांशु हैं, सुधांशु। फणीश्वर नाथ रेणु डैश जीवन के साहित्यकार हैं। तो सुधांशु फणीश्वर नाथ रेणु जो हैं ये ग्रामीण जीवन के लेखक हैं, ग्रामीण जीवन के रचनाकार हैं, इसी पर ये लिखते हैं। लाल पान की बेगम कहानी का मुख्य पात्र डैश है, तो इसका मुख्य पात्र है बिरजू का बाप। आप पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा, उनका इसमें मुख्य भूमिका रहता है। भारत सरकार ने फिल्म सर्वोच्च पुरस्कार का नाम डैश दिया है। भारत सरकार फिल्म, देखिए फिल्म क्षेत्र में जो व्यक्ति काम करते हैं तो फिल्म का सर्वोच्च पुरस्कार जो होता है वो होता है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। आप फिल्म दिया गया है चैप्टर में, आप समझ सकते हैं भारतीय फिल्म के बारे में बताया गया है, तो उसमें दिया गया है भारतीय फिल्म का सबसे उच्च पुरस्कार है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। चौथे दशक में सबसे प्रसिद्ध पौराणिक कथा से जुड़ी फिल्म कौन सी थी? तो कौन सी थी चौथे दशक में? तो राजा हरिश्चंद्र, जो बहुत अच्छा चला था राजा हरिश्चंद्र, अब भी लोग देखा करते हैं।
आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, विष्णु प्रभाकर रचित कौन सी पुस्तक है? विष्णु प्रभाकर कौन सा पुस्त, पुस्तक रचा था? तो आवारा मसीहा, आपको पढ़ना पड़ेगा उस चैप्टर में, अष्टावक्र चैप्टर में दिया गया है विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित आवारा मसीहा। अष्टावक्र के पैर कवि की डैश की तरह बलकते हैं, तो कवि की नायिका की तरह बलकते हैं। टोलस्टॉय के घर को वहाँ की सरकार ने डैश बना दिया, म्यूजियम बना दिया। टोलस्टॉय ने अपनी डैश द्वारा लगाए पेड़ों की सावधानी से रक्षा की, तो अपनी माँ के द्वारा लगाए गए पेड़ों की सावधानी से रक्षा की। राजस्थान में विशाल डैश की अधिकता है, तो राजस्थान में विशाल मरुभूमि है, मरुभूमि। डिंगल क्या है? तो डिंगल एक भाषा का नाम है। हमने सोलह प्रश्न जाना, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, स्टेशन के कुछ पहले और कुछ बाद कभी-कभी रेलगाड़ी डैश पर रुक जाती है, तो सिग्नल पर रुक जाती है। रेल यात्रा में डैश का भय बराबर बना रहता है, तो रेल यात्रा में दुर्घटना का भय बना रहता है। ये आपका पूरे किताब से क्वेश्चन है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी साहित्य के सुप्रसिद्ध डैश हैं, तो समालोचक हैं। ठीक है, आगे देखिए, विद्यार्थियों के सामने सम निबंध लेखन के क्रम में सबसे बड़ी भ्रांति धारणा किसको लेकर है? तो देखिए पृष्ठ संख्या लेकर के है। ठीक है, देखिए आगे आपका है बीस नंबर प्रश्न है, विद्यार्थियों के सामने निबंध लेखन के क्रम में सबसे बड़ी भ्रांति धारणा किसको लेकर के है? तो पृष्ठ संख्या लेकर के है कि कितना निबंध लिखा जाए। लीलावती को घर से जाने के लिए उसके भैया कौन सी सवारी लेकर स्टेशन आए थे? तो उनके भैया आए थे जीप लेकर के। आगे देखिए, तेरह चौदह वर्षों के बाद लीलावती आज कहाँ लौटी है? तो इसका आंसर होगा नैहर। हमें भूख शांत करने के लिए क्या मिलना चाहिए? तो हमें भूख शांत करने के लिए अन्न का भोजन मिलना चाहिए। रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म डैश नगर में हुआ था, तो कोलकाता में हुआ था। तुम चंदन हम पानी, अब काव्य खंड में आ गए। तुम चंदन हम पानी में तुम शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है? तो भगवान के लिए हुआ है। भगवान को चंदन कहा और कभी खुद को पानी कहा है। भक्त रैदास ने किसे अपना स्वामी माना है? तो भक्त रैदास ने अपने आराध्य भगवान को, जिनकी पूजा करते हैं, उनको स्वामी माना है। मंझन और डैश दोनों सुप्रसिद्ध सिद्ध सूफी कवि हैं। तो मन, मंझन और जायसी, जायसी उसमें दर्शाया गया है। मंझन का जीवनी आप पढ़िएगा तो जायसी के बारे में, ये दोनों सुप्रसिद्ध सूफी कवि माने जाते हैं। आगे देखिए, प्रेम की शरण में जाने में जीव को क्या प्राप्त होता है? तो प्रेम की शरण में जाने में जीव को अमरत्व का वरदान प्राप्त होता है, अमर हो जाता है। समाज के ऊपरी विभेदों को कैसे दूर किया जा सकता है? तो समाज के ऊपरी विभेद को आंतरिक एकता की अनुभूति से दूर किया जा सकता है। गुरु गोविंद सिंह ने परमात्मा की पहचान किस रूप में कराई है? तो गुरु गोविंद सिंह ने परमात्मा की पहचान विश्व रूप स्वरूप में कराई है। कवि डैश बिछाकर उसके आगमन की प्रतीक्षा कर रहा है, तो कवि पलक पावरे बिछा करके उसकी आने की प्रतीक्षा कर रहा है। पलक पावरे शीर्षक का ही नाम है। आगे देखिए, कौन सी चाह आज आरती उतारने आई है?
तो इसका आंसर होगा नवचेतना के नवभोर के अवतरण की चाह जो है आरती उतारने आई है। महादेवी वर्मा को डैश पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। इस ऑप्शन में ज्ञानपीठ ही आंसर होगा इसका। महादेवी वर्मा को आधुनिक युग की डैश कहा जाता है, तो आधुनिक युग की हीरा कहा जाता है आधुनिक युग की। देखिए, रात के राजा के रूप में कवि ने डैश की चर्चा की है, तो रात के राजा के रूप में कवि ने चंद्रमा की चर्चा की है। आ रही रवि की सवारी कविता में रात का राजा किसे कहा गया है? देखिए सेम दोनों क्वेश्चन है, तो किसे कहा गया है रात का राजा? चंद्रमा को कहा गया है। आज़ाद हिंदुस्तान में मान मिल जाने के बाद हम कौन सी खेती कर पाएंगे? तो गीतों की खेती कर पाएंगे। कहा चैप्टर में कहा गया है गीतों की खेती करने को पूरा हिंदुस्तान मिलेगा। देखिए डैश की खेती करने पर ही ज्ञान की फसल मिलती, तो इसका आंसर होगा विद्या की खेती करने को ही ज्ञान की खेती फसल मिलती है। कवि को कौन सा कारोबार नहीं है? तो देखिए कवि का दुखी रहने का कारोबार कवि का नहीं है। लीलाधर जगूरी को उन्नीस सौ संतानवे में डैश पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। रुको बच्चों कविता हमारी किस व्यवस्था पर चोट करती है? तो हमारी शासन व्यवस्था पर चोट करती है। बच्चों को शासन तथा व्यवसाय की अंधी डैश का अंग नहीं बनना चाहिए, तो अंधी दौड़ का। बच्चे बच्चों को शासन तथा व्यवसाय की अंधी दौड़ का अंग नहीं बनना चाहिए। निम्मो को कम से कम डैश वर्षों तक और बचना था, तो निम्मो को कम से कम तीस वर्षों तक और बचना था। आगे देखिए, सीताकांत महापात्र किस भाषा के कवि हैं? तो सीताकांत महापात्र उड़िया के कवि हैं। सीताकांत महापात्र डैश प्रदेश से आए कवि हैं, तो सीताकांत महापात्र उड़ीसा के आए कवि हैं। वसंत हर डैश के लिए एक समान प्रभावी नहीं होता, वसंत हर व्यक्ति के लिए समान प्रभावी नहीं होता, सबके लिए अलग अलग होता है। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए। हमने अभी तक सैंतालीस प्रश्न जाना है और भी आगे चलिए तिरपन प्रश्न और जानेंगे। आगे देखिए, हमारे देश के दक्षिण के समुद्र का नाम डैश है, तो हिंद महासागर नाम है। बिहार में युवा लोक गीतकार डैश अकेला एक चर्चित लोक गायक है, तो अजीत कुमार है, अजीत कुमार। देखिए, शहनाई वादन के क्षेत्र में उस्ताद डैश विश्व स्तरीय ख्यातिबद्ध कलाकार माने जाते हैं, तो बिस्मिल्लाह खां। देखिए, बिहार में शास्त्रीय नृत्य की पहली ज्योति जल जलाने वाले डैश हैं, तो हरि उपल हैं। उपेंद्र महारथी ने डैश में चित्रकला की शिक्षा पाई थी, तो उपेंद्र महारथी ने कोलकाता में चित्रकला की शिक्षा पाई थी। मिथिलांचल की चित्रकला में डैश वर्ग की ही प्रधानता रहती है, तो नारी वर्ग की ही प्रधानता रहती है। सत्य हरिश्चंद्र नाटक के नाटककार का नाम डैश है, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र है। आगे देखिए, तो इसका आंसर होगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। बिहार की पहली सवाक हिंदी फिल्म का नाम डैश है, ये क्वेश्चन आपका लिया गया है। ये देखिए पुनर्जन्म, ये पहला आंसर होगा इसका ए नंबर। प्रत्येक व्यंजन का पहला, तीसरा तथा पांचवा वर्ण को क्या कहते हैं? अब आगे व्याकरण में तो प्रत्येक व्यंजन के पहला, तीसरा और पांचवा वर्ण को हम अल्प प्राण कहते हैं। जब एक ध्वनि दो व्यंजनों से मिल जाए तो उसे डैश कहते, उसे क्या कहते हैं? उसे संयुक्त ध्वनि कहते हैं, संयुक्त ध्वनि। किसी विशेष व्यक्ति या स्थान को बोध कराने वाले शब्दों को डैश कहते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। परिभाषा इसका नहीं है, किसी विशेष व्यक्ति, वस्तु, स्थान के नाम को व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। घी कौन सी संज्ञा है? तो घी देखिए द्रव्यवाचक संज्ञा होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, जो आया है वह जाएगा, इस वाक्य में जो कौन सर्वनाम है? तो यह वाक्य में जो कौन सा है संबंध बोधक, किसी का संबंध कराने, जो आया है वह जाएगा। देखिए जैसा करोगे वैसा भरोगे, यहाँ जैसा और वैसा किस समास का द्योतक है? तो यह जो है संबंधवाचक सर्वनाम है, समास है, संबंध दर्शा रहा है। जिस शब्द की विशेषता बताता है, जिस शब्द की विशेषता बताता है उस संज्ञा शब्द को क्या कहा जाता है? तो उसको विशेष्य कहा जाता है, जो विशेषता बतलाता है जो शब्द को। देखिए आगे है, स्वर्ग का विशेषण क्या होगा? स्वर्ग का विशेषण क्या होगा? स्वर्गीय होगा, स्वर्गीय। वे शब्द जो क्रिया की विशेषता बतलाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो क्रिया की विशेषता बतलाते हैं उसे क्रिया विशेषण कहते हैं। संज्ञा के बाद आकार उनका संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से बतलाने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो उसको संबंध बोधक कहते हैं। ग्रीस में कौन सी संधि है? तो ग्रीस में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, ग्रीस। आप संधि पढ़िएगा तो आपको पता होगा। अत्यंत का संधि विच्छेद करें तो अत्यंत का अति प्लस अंत होता है। देखिए किस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है? तो किस समास में पहला पद संख्यावाचक होता है? द्विगु में होता है, द्विगु में। तत्पुरुष समास में प्रधान होता है, तो तत्पुरुष समास में प्रधान कौन सा होता है? दूसरा पद होता है, दूसरा पद। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर आपको बता रहे हैं। आत्मा का लिंग निर्णय करें तो आत्मा का लिंग होगा स्त्रीलिंग आत्मा होगा, ये ध्यान रखिएगा, ये आपको किसी भी एग्जाम में पूछ दिया जाता है अक्सर। आहट का लिंग निर्णय करें, आहट का लिंग होगा स्त्रीलिंग। सामग्री का बहुवचन है, सामग्री का बहुवचन सामग्रियां है। निम्नलिखित शब्दों में से बहुवचन को चुनकर लिखें, तो बहुवचन इसमें से देखिए गाय एक वचन है, बात एक वचन, बहन एक वचन, लताएं बहुवचन में बहुत सारा आना चाहिए तो लताएं बहुवचन है। घर में कुत्ता भी शेर होता है, इस वाक्य में किस कारक की विभक्ति है? तो अधिकारक की, अधिकरण कारक की है, अधिकरण कारक की। संज्ञा या सर्वनाम में के जिस रूप से उससे किसी का अलग होना या डरना, उत्पन्न होना आदि का पता चले उसे क्या कहते हैं? उसे आपादान कारक कहते हैं। देखिए आगे, जिसमें भविष्य में किसी कार्य के होने की संभावना हो डैश कहलाता है, तो कहलाता है संभाव्य भविष्य काल, संभाव्य भविष्य काल, क्योंकि भविष्य में होने की कारण दिखलाता है इसमें। आगे देखिए, वह आता है कौन सा वर्तमान काल है? तो वह आता है यह जो है सामान्य वर्तमान काल है, सामान्य वर्तमान काल प्रेजेंट टेंस आप पढ़े होइएगा, present tense simple present tense का एग्जांपल है इंग्लिश में। कुत्ता सड़क पर खड़ा है, इस वाक्य में खड़ा किस प्रकार की क्रिया है? तो कुत्ता सड़क पर खड़ा है और अकर्मक क्रिया है। क्रिया के मूल, क्रिया के मूल को क्या कहते हैं? तो क्रिया के मूल को धातु कहते हैं। चलिए 80 नंबर प्रश्न पर चलते हैं। आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, कोई दिक्कत है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
आगे देखिए 80 नंबर में वाच्य के कितने भेद हैं? तो वाच्य के तीन भेद हैं और आपको याद रखना है, जिससे पता चलता है कि वह कर्ता के विषय में कह रहा है या कर्म के विषय में या भाव के विषय में उसे कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? उसे वाच्य कहते हैं। प्रतिबिंब में उपसर्ग बताइए, तो प्रतिबिंब में उपसर्ग जो होगा प्रति होगा। प्रत्यक्ष में कौन सा उपसर्ग है? तो प्रत्यक्ष में प्रति उपसर्ग है। भुलक्कड़ में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो भुलक्कड़ में अक्कर, अक्कर प्रयोग हुआ है, अक्कर प्रत्यय का। खिलाड़ी में किस प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो खिलाड़ी में आरी प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। आगे देखिए सिंह अवलोकन, सिंह अवलो, सिंह अवलोकन करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो देखिए सिंह अवलोकन करना मुहावरे का अर्थ होगा आगे बढ़ते हुए पीछे की बातों पर नजर डालना। उंगलियों पर नाचना मुहा, उंगलियों पर नचाना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? तो इच्छा के अनुसार कार्य करना। परंपरागत उक्ति को क्या कहते हैं? सुक्ति कहते हैं। परंपरागत उक्ति को सुक्ति कहते हैं। जो स्त्री सूर्य भी नहीं देख पाती उसे क्या कहेंगे? उसे असूर्य, उसे असूर्य पस्या कहेंगे, उसे असूर्य पस्या। आलोचना का पर्यायवाची डैश है। आलोचना का पर्यायवाची समीक्षा होगा। क्या होगा? समीक्षा होगा। आंसू शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? तो आंसू शब्द का पर्यायवाची नयनाम्बु होगा, नयनाम्बु। ऋजु का विलोम शब्द है तो ऋजु का विलोम शब्द वक्र होगा। कानन किस शब्द का विलोम है? तो कानन शहर का विलोम है। कनिष्ठ शब्द का विलोम होगा तो कनिष्ठ शब्द का विलोम, विलोम वरिष्ठ होगा। निम्नलिखित में से सही शब्द शुद्धि का चुनाव करने के लिए बोला, आप सही शब्द शुद्धि कौन सा है? तो जहानवी, ऐसे होता है जहानवी। देखिए निम्नलिखित में से आगे बढ़ते हैं। 96 प्रश्न हमारा है, निम्नलिखित में से सही शब्द शुद्धि का चुनाव कीजिए। तो इसका आंसर होगा औद्योगिकरण, ये सही शब्द और शुद्ध है। निम्नलिखित में से सही शब्द शुद्धि का चुनाव कीजिए, सेम क्वेश्चन है और इसका होगा उत्सव। आप देखिए ये उत्सव गलत है, ये उत्सव गलत है और ये भी गलत है, यहाँ पर ये उत्सव सही होगा। निम्नलिखित वाक्यों से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो शुद्ध वाक्य क्या होगा? देखिए पाठ पढ़कर कल आइए, कल आइए पाठ पढ़कर, ये दोनों तो गलत है। कल पाठ पढ़कर आइए तो ये सही होगा, यहाँ पाठ पढ़कर आइए कल, ये भी गलत होगा। सही वाक्य होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए दो क्वेश्चन और बचा है उसको भी जान लेते हैं। देखिए 99 क्वेश्चन, 99 नंबर का क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो सबसे पहले जीवन और साहित्य का घोर संबंध है, पहले पढ़ेंगे सबको। जीवन और साहित्य का अपार संबंध है, जीवन और साहित्य का घनिष्ठ संबंध है। गंभीर, यहाँ पर गंभीर, अपार, घोर, ये तीनों सही नहीं होगा, ये होगा घनिष्ठ संबंध है। और लास्ट सवाल है, निम्नलिखित वाक्यों से शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए और इसका आंसर होगा बंदूक एक बहुत उपयोगी अस्त्र है। तो इस प्रकार से हमने मॉडल सेट का ये पार्ट फर्स्ट है और 100 ऑब्जेक्टिव वस्तुनिष्ठ प्रश्न जाना। पार्ट टू में हम जानेंगे इसका जो है आगे प्रश्न उत्तर बनाने वाला उसको जानेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए, कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में लिखिए, कोई दिक्कत है वो भी लिखिए और क्या जानना है वो भी लिखिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।